नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल डेली जी के में जिसमें हम लेकर आते हैं जनरल नौलेज से महत्वपूर्ण कुश्चन्स की वीडियो इसमें हम कुछ टाइम से वीडियो लेकर नहीं आ रहे थे अब इसमें हम डेली अप्डेट देते रहेंगे आज की स्वीडियो इसमें लेकर आए है टौ फिप्टी जनरल लौलेज कुश्चन्स जो सभी कंप्टिटरी एक्जैम्स के लिए इंपॉर्टन होने वाले हैं तो वीडियो को एंड तक देखे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को फिप्राइब कर दीजे जिससे सभी वीडियो के नॉटिफीकि Questions तुरंत मिलते रहें तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहला क्षिठन है भगवान बुद्ध को ग्यान की प्राप्ति कहा हुई थी ऐसे क्षिचन सग्जैंड में बार बार पूँचे जाते हैं इसका अंसर ह बोध गया में भगवान बुद्ध को ग्यान की प्राप्ती हुई थी अगला कुशन है आरे समाज की स्थापना किस ने की थी तो आरे समाज की स्थापना की थी स्वामी दयानंद ने स्वामी दयानंद सरस्वती ने अगले कुश्चन है पंजाबी भासा की लिपी कौन सी है पंजाबी भासा की लिपी कौन सी है तो इसका अंसर है गुरु मुखी पंजाबी भासा की लिपी है इसके बाद आ जाता है किस रहत मंदिर की आरंभिक कल्पना तथा निर्माड सूरे वर्मन दुतिय किस हसनकाल में ह हुआ था तो इसका अंसर हो जाएगा अंकोर वाट का मंदिर बीहु किस राज्य का प्रसिद्य तेवहार है यह कुस्टन्स भी ऐसे कुस्टन्स बहुत important होते हैं जो बार-बार exam में repeat होते हैं तो वीडियो को end तक जरूर देखें तो बीहु किस राज्य का प्रसिद्य तेवहार है असाम का प्रसिद्य तेवहार है कागज का विसकार किस देश में हुआ है तो इसका साह जफर दूतिय का मकबरा कहां इस्तित है तो ये है रंगून मियामार में अगला कुश्चन है अहमद साह अब्दाली ने भारत पर कितनी बार आकरमण किया था तो इसका अंसर हो जाएगा आठ बार आकरमण किया था नादिर साहने भारत पर आकरमण कब किया था तो 1749 ही स्वी में नादिर साहने भारत में आकरमण किया था इसके बाद अगला कुशन है सीवा जी के समय कितना राजस्व वसूला जाता था तो इसकान सर हो जाएगा भूर राजसों का 33 परसेंट राजसो वसूल हो जाता था आगला की जामा मस्जिद का निर्मार किस ने कर वाया था तो जहां आरा बेगम ने आगला कुश्शन है किस गुरू सिक ने किस सिख गुरू ने फार्सी भासा में जफर नामा लिखा तो इसका अंसर है गुरू गोविंद सिंग अगला कुश्चन है गुरू नानक का जीवन परिचें किस सिख गुरू ने लिखा है तो इसका अंसर हो जाएगा गुरू अरजुन देव ने अगला question है औरंग जेब के सासनकाल में बंगाल का नवाब कौन था औरंग जेब के सासनकाल में बंगाल का नवाब कौन था तो इसका अंसर है मुरसीद कुली खाँ सिवा जी की मिरत्यू कब हुई थी 12 अपरेल 1680 में औरंग जेब ने बीवी का मकबरे का निर्मार कब करवाया था इसका अंसर हो जाएगा 1689 में सामुगड का युद्ध कब हुआ था सामुगड का युद्ध हुआ था 1658 में हैदर अली मैसूर के सासक कब बना था मैसूर का सासक बना था 1761 में नादिर साय कहां का सासक था तो ये था इरान का सासक माधो राव नारायन पेश्वा कब बने 1761 इसवी में अगला कुश्चन है गुरू गोविंद सिंग ने खालसा पंथ की नीव कब डाली थी तो 1699 में गुरू गोविंद सिंग ने खालसा पंथ की नीव डाली थी इसकांसर है मुहम्मद साह के समय में फरुक सियर किसके सहयोग से मुगल बाजसा बना था इसकांसर हो जाएगा सयद बंधू भारत पर आक्रमण करने वाले किस एरानी सासक को एरान का नेपोलियन कहा जाता है तो इसकांसर हो जाएगा नादिर साह को किस राज्य के सासक नवाज वजीर कहलाते है इसका अंसर हो जाएगा अवध के सासक नवाज वजीर कहलाते है आदी ग्रंथ का समा योजन किस ने किया था इसका अंसर हो जाएगा गुरू अरजुन देव ने मोती मुख्य रूप से किस पदार्थ का बना होता है मोधी बना होता है कैल्सियम कारबोनेट का मानो सरीर में सबसे अधिक मातरा में कौन सतत्थ पाए जाता है science के questions हैं ये कुछ तो इसका answer हो जाएगा oxygen मानो सरीर में सबसे अधिक मातरा में oxygen पाए जाती है किस प्रकार के उतक सरीर के सुरक्षा कबच का कारे करते हैं इसका अंसर हो जाएगा एपिथीलियम उतक किस वैग्यानिक ने सरव प्रथम बरफ के दो टुकडो को आपस में घिसकर पिगला दिया था तो इसका अंसर है डेवी ने सबसे अधिक तीवरता की ध्यों ध्वनी कौन उत्पनल करता है तो इसका अंसर है बाग सूरे ग्रहन के समय सूरे का कौन सा भाग दिखाई नहीं देता है तो इसका अंसर हो जाएगा क्रीट टाइप राइटर टंकन मसीन के अविसकारक कौन है सूल्स टाइप राइटर के अब इसकारक है सूल्स सिर्का को लैटिन महासा में क्या कहा जाता है तो लैटिन महासा में एसी टर्म कहा जाता है कपड़ों से जंग के धब्बे हटाने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है औक जैली कम औक्जैलिकन कप्रियों किया जाता है अगला कुश्चन है गन्य में लाल सडन रो किसके कारण उत्पन होता है तो इसका अंसर हो जाएगा कवकों द्वारा आम का वानस पतिक नाम क्या है मेंगी फेरा इंडी का अगला कुश्चन है काफी पाउडर के साथ मिलाया जाने वाला चिकोरी चूर्ण किस से प्राप्त होता है तो ये जड़ों से प्राप्त होता है सुर्योदय का देश किसे कहा जाता है तो जापान को सुर्योदय का देश कहा जाता है बांगला देश की राजधानी क्या है बांगला देश की राजधानी है धाका रिकसा सबसे पहले किस देश में चला था तो ये रिकसे का सबसे पहले देश में चला था जापान में अगला है वानखेड स्टेडियम कहा इस दित है वानखेड स्टेडियम है मुंबाई में करनाटक का रतन किसे कहा जाता है मैसूर को करनाटक का रतन कहा जाता है अगला है वे कौन सा प्रथम सुल्तान था जिसने एक्ता के बदले सिपाहियों को वेतन देना प्रारम किया इसका अंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिल जी जैन धर्म तथा बहुत धर्म दोनों ही किसमें विस्वास करते हैं इसका अंसर है कर्म तथा पुनर जन्म के सिध्धानत में विस्वास करते हैं अगला कुशन है छत्रपती सीवा जी का राज्जा भिसेक वाला पंडित गंगा भट कहां कानिमासी था तो इसका अंसर हो जाएगा बनारस कानिमासी था लाल कुणर नाम की वैसिया किस मुगल सासक के राम राज काज में अती प्रभाव सील थी इसकान सरो जाएगा बहादूर साह अगला कुशन है किस सिख गुरू पर खुसरो को जहांगीर के विरुद विद्रो तहायता करने का रोप लगाया गया था इसकान सरो जाएगा गुरू अरजुन दीव अगला कुशन है पतंजली द्वारा लिखा गया महाभास या निमलिकित में से किस पुस्तक पर लिखी गई टीका है इसकान सरो जाएगा अश्टाद ध्याई दादा साहब फाल के पुरसकार किस मंत्राले की ओर से दिया जाता है तो इसकान सरो सूचना और प्रसार मंत्राले की ओर से दिया जाता है अगला कुशन है समुद्र के जल में लवन की ओसत मातरा क्या होती है तो इस 3.5 ब्लड ग्रूप की खोज किस ने की थी ब्लड ग्रूप की खोज की थी लैट स्टेनर ने और आखरी क्वेश्चन है कैंसर के उपचार के लिए परियुक्त उतकरश्ट गैस कौन सी है तो यह थे सब्सक्राइब कर लिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे सब्सक्राइब की नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके हैं मिलते हैं से नेक्ट वीडियो में धन्यवाद